Hello dosto, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technical Zain में। दोस्तों, आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने mobile के keyboard में Apna Photo या अपनी मनपसंद का कोई भी photo kaise laga sakte haI. यहाँ पर से दोस्तों, जब भी आप अपने व्हाट्सएप में जाकर किसी से भी चैट करेंगे और यहाँ पर से जैसे ही आप मैसेज पर क्लिक करेंगे तो आपका जो keyboard निकलेगा उसमें आपका photo इस तरह से बैकग्राउंड में दिखाई देगा, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और ये आपका photo जो है वो हर जगह पर दिखाई देगा, जहां पर भी आप keyboard का यूज़ करेंगे वहीं पर आपका ये photo जो है वो आपको इस तरह से दिखाई देगा। और इसके लिए आपको अपने mobile में कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करनी पड़ेगी, बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए ही आप अपने mobile के keyboard में यहाँ पर Apna Photo लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने mobile के keyboard में इस तरह से Apna Photo लगाना चाहते हैं तो दोस्तों इस video को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अपने mobile के keyboard में Apna Photo लगाने के लिए आपको अपने mobile की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करके आपको इसको ओपन कर लेना है। अगर दोस्तों आपके mobile में एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप अपने mobile में ये वाला ऑप्शन लैंग्वेज एंड इनपुट वाला ऑप्शन आप यहाँ पर से देख लीजिए। तो ये वाला ऑप्शन देखने के बाद आपको लैंग्वेज एंड इनपुट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा करंट keyboard, ये वाला जो ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको जिस तरह से मैंने जी बोर्ड को सिलेक्ट किया हुआ है उसी तरह से आप भी अपने mobile में जी बोर्ड को सिलेक्ट कर लीजिए। अगर दोस्तों आपके mobile में ये जी बोर्ड वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप video को लास्ट तक देखें। video के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपके mobile में जी बोर्ड वाला ऑप्शन कैसे आएगा। वैसे तो आपके mobile में ये जी बोर्ड वाला ऑप्शन पहले से ही होगा। तो यहाँ पर से जी बोर्ड सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर से मैनेज कीबोर्ड्स, इस पर आपको सेकंड वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर से दोस्तों आपको जी बोर्ड का ऑप्शन मिलेगा ये वाला, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको थीम का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर से प्लस बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके mobile की गैलरी ओपन हो जाएगी और जिस भी photo को आप लगाना चाहते हैं अपने keyboard में उस photo को सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैं इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ। photo को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर से आप इसे अच्छे से क्रॉप कर लीजिए, जितना भी आप लगाना चाहते हैं अपने mobile के keyboard में उसको आप यहाँ पर से अच्छे से सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। आप इस photo को कितना दिखाना चाहते हैं वो यहाँ पर से इसकी ब्राइटनेस सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। उसके बाद में डन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से अप्लाई बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो आपका जो photo है वो आपके mobile के keyboard में यहाँ पर लग चुका है। यहाँ पर मैं आपको चेक कर देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर से आप देख सकते हैं मेरे mobile के keyboard में अब ये वाला photo लग चुका है। पहले दूसरा था, अब जो मैंने सिलेक्ट करके लगाया है वो ये वाला photo यहाँ पर लग चुका है। तो इस तरह से आप अपने mobile के keyboard में यहाँ पर Apna Photo लगा सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके mobile में वो जी बोर्ड वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है। तो आपको अपने mobile के प्ले स्टोर में जाना है एंड यहाँ पर से दोस्तों आपको सर्च कर लेना है जी बोर्ड।
जी बोर्ड जब आप यहाँ पर ये सर्च करेंगे तो आपको ये वाली ऐप मिलेगी। ये गूगल की ऐप है, इसको आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है। वैसे तो ये आपके मोबाइल में पहले से ही डाउनलोड होगी, बस मैंने आपको ऐसे ही बता दिया। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।